जिंक ने क्या दिया, जिंक सॉलिड ने जेड एन टू पॉजिटिव दिया, दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है, सिंपल सी बात है। इसको मैंने एनोड का डाटा बोला, इसको मैंने कैथोड बोल दिया, सिंपल। अभी हम पढ़ के ही आए ये सेल, सिंपल कॉपर सॉलिड। अगर तू इसकी ओवरऑल सेल रिएक्शन लिखने चले, ओवरऑल सेल रिएक्शन लिखे तू इसकी, तो तू कहेगा इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रॉन गया, सिंपल तेरे पास क्या आया, जिंक सॉलिड आया, कॉपर टू प्लस आया, गिविंग के जेड एन टू पॉजिटिव आया, प्लस के कॉपर सॉलिड आया। सिंपल भाई, एडिशन ऐसे करना है, इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रॉन कट जाएगा, सिंपल जो लेफ्ट हैंड साइड में वो एज it is आ गया, जो राइट हैंड साइड में वो एज it is आ गया, ठीक है। अब मैं कह रहा हूं कि ध्यान रखना, इसकी इस इस बात से मैं क्या बताना चाहता हूं, इस बात से मैं ये बताना चा, चाहता हूं कि अगर कोई भी सेल फुल सेल होगा उसकी सेल रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन नहीं आए, ठीक है। दूसरी बात, अगर तू इसका रिप्रेजेंटेशन करने चले तो क्या होगी, सिंपल, अभी बार बार करके बताइए मैंने, सॉल्ट ब्रिज लगाया, copper two positive to copper गया। ये तेरे पास दो आइडेंटिफिकेशन है किसी भी फुल सेल की, इलेक्ट्रॉन नहीं आएंगे और सेल रिप्रेजेंटेशन में दोनों कंपार्टमेंट होंगे, एनोड भी और कैथोड भी, ठीक है भाई। अब आप कहेंगे आपने ये बात जोड़ी क्यों यहां पे, इसी पॉइंट को जोड़ता हूं, सुनना सुनना, इसी बात को जोड़ता हूं। देख भाई, मैं एक क्वेश्चन और देता हूं, मैं कहता हूं तेरे से कि तुझे एक ई not given है, C U positive to C two positive to C U positive, जिसकी वैल्यू कुछ भी एक्स है, और मैं तुझे एक क्वेश्चन और देता हूं, मतलब एक पूरा डाटा दे रहा हूं इस क्वेश्चन में, और मैं कह रहा हूं कि तेरे पास एक और डाटा है सी यू से सी you positive, जिसकी वैल्यू वाई है, और अब मैं तुझसे पूछता हूं कि तू मुझे डाटा बता, E naught C U two positive to C U बता दे, निकाल के दे दे मुझे। वीवीआई इंपॉर्टेंट सवाल है, लास्ट कॉन्सेप्ट है इस लेक्चर का, लास्ट कॉन्सेप्ट, ठीक है भाई। देख अगर तू इस हिसाब से देखे तो तू कहेगा यहां पे कि यार अगर मैं सर के बेसिस से चलूं तो मुझे तो यहाँ पे कैथोड और एनोड ही समझ में नहीं आ रहा। भाई सिंपल तुझे क्या लिखना है, तुझे पता है कि कॉपर टू पॉजिटिव है, अगर ये एक इलेक्ट्रॉन खाएगा, सुनना भाई, एक इलेक्ट्रॉन खाएगा तो कॉपर प्लस में ही जाएगा रे। दूसरा तेरे पास क्या है, कॉपर था, कॉपर जब एक इलेक्ट्रॉन निकालेगा तब कॉपर प्लस में जाएगा, ठीक है भाई, बात समझ में आ रही नहीं आ रही? और अब तुझसे पूछा क्या है, अब तुझसे पूछा है कॉपर plus two to copper. इसका मतलब है जब कॉपर टू पॉजिटिव दो इलेक्ट्रॉन खाएगा तो किसमें जाएगा रे, कॉपर सॉलिड में जाएगा। बात समझ में आ रही है? अब भाई सीधी सी बात है, ये तेरे पास क्या है, ये तेरे पास है अब की बार ओवरऑल सेल रिएक्शन। और अब तुझे ना एनोड पता है ना कैथोड पता है, तो सिंपल कुछ नहीं पता तो रिएक्शन जोड़ दे। अब अगर तू रिएक्शन जोड़ने चले तो तुझे बनाना क्या है, तुझे तो ओवरऑल सेल रिएक्शन बनानी है ना। बात समझ में आ रही नहीं आ रही? और ओवरऑल सेल रिएक्शन तभी बन सकती है जब तू इस कॉपर पॉजिटिव से इस कॉपर पॉजिटिव को काटे। इसका मतलब क्या होगा, अगर तू इस रिएक्शन को उल्टा लिखे तो क्या हो जाएगी, Cu positive एक इलेक्ट्रॉन खाएगा, कॉपर सॉलिड में जाएगा, और अब तेरे पास जो जिसका डाटा क्या था, एक्स था, इसका वाई था, अब ये क्या बन गया, माइनस वाई बन गया। इसका मतलब ये होगा कि अब इस अब तेरे पास क्या हो जाएगा, सिंपल जब तू इसका एडिशन करेगा, जब तू इसका एडिशन करेगा तो सिंपल तेरे पास क्या हो जाएगा रे, मैं इसको अगली स्लाइड पे लेके चलता हूं, देखना देखना, सिंपल तेरे पास क्या डाटा बन गया, एक तो तेरे पास क्या था, Cu था, उस Cu के केस में क्या था, Cu positive से Cu था, और अब तुझे पता ये है, अब मैंने जो दोबारा में जो रिएक्शन चलाई है वो यहां से चलाई है, और तुझे डाटा किसका चाहिए था, E naught Cu two positive से Cu का डाटा चाहिए था। ये तेरे पास क्या है, ओवरऑल सेल रिएक्शन थी। तो जब तू उस रिएक्शन को सॉल्व करेगा ना तो तुझे यहां से पता चल जाएगा भाई सी टू पॉजिटिव एक इलेक्ट्रॉन खाया, Cu solid बनाया था, और अब तू अगर इसको रिप्रेजेंट करने चले तो तू क्या कहेगा, Cu positive, Cu positive बनाएगा यहाँ, सॉलिड नहीं है ये, ठीक है ना। ये तेरे पास क्या है, Cu positive है, और अब यहां पे क्या है, Cu positive है, एक इलेक्ट्रॉन खाएगा तो Cu solid में जाएगा, और अब तू ओवरऑल सेल रिएक्शन निकालने चले तो इस Cu से तो ये Cu cut जाएगा, लेकिन तेरे पास ओवरऑल सेल रिएक्शन क्या निकल के आई, कॉपर सॉलिड निकल के आया। ये क्या है तेरे पास, ओवरऑल सेल रिएक्शन है, ठीक है ना। अब मैंने तो, अब आप कहोगे कि भैया ई नॉट में यहां पे एनोड का लूं, कैथोड का लूं, किसका लूं, कैसे इसको सॉल्व करूं, और ऐसे सवाल पेपर में मिलते हैं, मिलते हैं ऐसे सवाल। अब इस केस में तुम्हें क्या ध्यान रखना है, तो इस केस में यह ध्यान रखना है कि फुल सेल की सिर्फ दो ही आइडेंटिफिकेशन थी, क्या, ओवरऑल सेल रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन नहीं आएंगे, इसका मतलब ये फुल सेल तो नहीं है रे। दूसरी बात, सेल रिप्रेजेंटेशन मुझे अब की बार गिवन नहीं है, और अगर गिवन नहीं है, फुल तो नहीं है, मुझे क्या है, या तो किसी के सिर्फ एक ही डाटा मुझे गिवन है, तो ऐसी सेल ध्यान रखना, ऐसी सेल जिनकी ओवरऑल सेल रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन आए और जिनमें एक ही एक ही कंपार्टमेंट का डाटा गिवन हो, एक ही कंपार्टमेंट का डाटा गिवन हो, ऐसी सेल जानी जाती हैं हाफ सेल्स के नाम से। और अभी आगे हम चर्चा भी करेंगे टाइप ऑफ हाफ सेल्स की, हाफ सेल्स की चर्चा भी करेंगे, और तब मैं नर्स्ट अप्लाई करना आपको सिखाऊंगा। तो जिसकी ओवरऑल सेल रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन आए और एक ही कंपार्टमेंट का डाटा गिवन हो, उसे हाफ सेल्स कहते हैं। और अब पेपर में उसने सवाल क्या पूछा है, ई not calculation का, ठीक है ना। और अभी तक हमने चर्चा किसकी करी, E naught of the full cell की।